एक गाओं में एक औरत रहा करती थी पर उसके पती की हत्तिया हो गई थी उसके पती को किसी ने मार दिया था तो वहे वो बहुत ज़्यादा रोते हुए बोलने लगती है अरे राम मेरे पती को पता नहीं किसने मार डाला है इन कम खतों को तो यहें नर्ट ही मिलेगा ये तड़प तड़प कर मरेंगे इस रस्टी पर इतना इतना बुरा कर्म करते हैं ये लोग इनको तोड़ी से लज्जा भी नहीं आती कि दूसरों को मारना कितना बुरा पाप है ये मरेंगे, मैं ये काम करती हूँ, पड़ोसी दीदी के यहां पर चलती हूँ, मेरा तो मन भी नहीं लग रहा करके, मैं चलती हूँ यहां से, इतनी सब बात कहते ही है, वो वहां से चली जाती है, और अपनी पड़ोसी बेहन के गर पर आ जाती है, और वहर रोते हुए बूल पता नहीं कौन है, उनकी हत्या कर दी गई है, अच्छा अब तो ये सो हुआ है चोटी तेरे साथ, ये तो बहुत ज़ादा गल्थ हुआ है, ऐसा क्यों करते है ये इंसान, मुझे तो इंसान का जनम अब बहुत ज़ादा बुरा लगने लगा है मेरी बहन, यहाँ इनसान इतन क्या नर्क में भी जगा नहीं मिलेगी मेरी दीदी और ये इस लोक में तड़ा तड़ाप कर मरेंगे मेरे पती को मार दिया मुझे एक विद्वा उरत बना दिया है इनने दीदी हाँ हाँ बिल्कुल ठीक कह रही है मेरी चोटे बहन अब हम क्या कर सकते हैं इसमें अब तो जो हुआ सो हो ही गया अब तो तेरा पती तो मर गया मेरी बेहन ये बहुत ज़्यादा गलत हुआ हमारे देवर जी इतने अच्छे थे इतनी सब बात के देही पीछे से उस लड़की का पती आ जाता है और यहे बोलने लगता है अरे अरे किस किस को बुला लेती हो तुम घर में ए औरत चली जा यहां से बला तु मेरे घर में क्यों आ गई है तुझे किसने बुलाया है जो कि तु मेरे घर में आ गई है यहां से जाती है या नहीं या फिर मैं तुझे अभी यहां से डत्ये मार कर भगाओ चली जाए यहां से यह कहां कहां से आ जाती है गरे वोरत यह बात सुनकर उसकी पत्मी बहुत ज़्यादा चोक जाती है और उसका पती उसके बारे में बहुत ज़्यादा भरी बुली बोलता है यह बात सुनकर फिर यह लड़की बोलने लगती है अरे भया जी मुझे माफ करती जी अम मैं आपके घर पर कभी भी नहीं आऊंगी ठीक है तो देदी में चलती हूँ मुझे पर बहुत जादा बड़ी गल्टी हो गई है अम में चलती हूँ अरे जी देखिये न वो बुरा मान गई मैंने आपसे कहा था ना आपसे बिल्कुल भी बोलने की तमिज नहीं है कैसे बात करा जाता है महले बालों से ऐसे भला कोई बात करता होगा अरे अरे भेज इसको यहां से ए औरत चली जा यहां से जाती है या नहीं कहां कहां से आ जाती है ऐसी ओरत दीदी मैं चलती हूँ अम मैं कभी भी तुम्हारे घर में नहीं आऊंगी अरे अरे छोटी तु बुरा क्यों मान नहीं है बुरा मत मान यह तो ऐसे ही बोल रही है इन में दिमाग नहीं है तु कहीं पर भी मत जा यहीं पर बैट और हम दोनों बात करते हैं दीदी अम मैं चलती हूँ मुझे माफ कर दीजिए पर मैं अब कभी भी आपके घर में नहीं आओंगी इतनी सब बात के कर यह है वो दुखी होकर वहाँ से चली जाती है और चलते चलते कुछी देर के बाद उसकी पत्नियों से बहुत जादा दारती है तुम में थोड़ी सी भी अकल नहीं है तुमने वो औरत वहाँ से भखा दी वो मुझे से बात करने आई थी पता नहीं किस इनसान ने उसका पती मार दिया उसके बुरे करम होंगे और वो तड़क तड़क कर मरेगा मारूंगा मुझे गुस्सा आगया तो अभी चल चल मुझे से बात मत कर कैसी कैसी बाते कर रही है पागल औरत कुछी देर के बाद यहे वो लड़की अपने घर पर जाकर पहुँच जाती है और वहाँ जाकर बहुत ज़्यादा रोने लगती है और भोलती है अरे भगवान तुने एक तो मेरा पती चीन लिया और उपर से लोग वागों से इतनी भरी बुली यहे मैं सुन नहीं हूँ मुझ पर तो रहा भी नहीं जाता इस दुनिया में आप मैंने यहे क्या बुरा करम किया है भगवान जो कि तू मुझे ऐसी सजा दे रहा है मैं क्या करो मेरे तो कुछ सवज में नहीं आ रहा इतनी सब बात क्यों कर यहे लड़की उसी जगा सो जाती है और उसकी आँख लग जाती है कुछी देर के बाद उसका पती कविस्तान में एक भूत का रूप धारण कर लेता है और यहे बहुत जादा गुस्से में होता है क्योंकि उसको यहे उन लोगों ने मारा था उनसे उसको अपना बदला लेना था अब मैं नहीं चोड़ूंगा उन सब लोगों को जिस जिसने मुझे मारा है और मेरी पत्नी और मुझको अलग कर डाला है नहीं चोड़ूंगा मैं तुझको पड़ोसी अभी आ रहा हूँ नहीं चोड़ने बाला मैं तुम लोगों को समरोगे इतनी सब बात के अगर यहे भूद निकल जाता है अपनी पत्नी की ओर और चलते चलते यहे उसकी पत्नी सो रही होती है तभी यहे अपने घर में आ जाता है और रोने रखता है मेरी पत्नी जरावट के देख कौन आया है तुस्से मिलने तेरा पती तेरे सामने खड़ा है जल्दी देख तू भी अपने पती को देखकर चौक चाहेगी तेरा पती ये कदरनाग भूत बन चुका है ये भगवान ने अच्छा नहीं किया हम दोनों के साथ यह लड़की ये सब देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और भूत बहुत ज़्यादा बह्यानक दिख रहा होता है अई भगवान ये क्या हुआ आप तो आगए मैं तो सोच रही थी कि आप कभी भी नहीं लोट कर आओगे अच्छा तो भगवान तुमको ऐसा क्यों या दिया भगवान ने तुम तो एक खतरनाग भूत बन चुकई हो न जी तुमारा ऐसा क्या मकसद है जो पूरा नहीं हुआ तुम भूत कैसे होने जी तुमको स्वर्गी की प्राप्ते क्यों नहीं हुई ऐसा क्या हो गया अरे मैं तुमें क्या बताओं मेरी पतने ऐसा हुआ था जो हमारे बगल में पड़ोसी रहता है उसने मेरा गलाग उटकर मुझे मार डाला और हम दुनों को अलग कर दिया उसने अच्छा नहीं किया मैं उसे मार दूंगा अच्छा जी तो ये सब करा है उसने तुमारे साथ मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ोंगी उसने मुझे से भी बहुत ज्यादा बत्मीजी से बात करी थी हाँ हाँ उसको तो मैं जिन्दा नहीं छोड़ोंगा मैं उसे माने जा रहा हूँ तुम अपना खया धकना मेरे पीछे मत आना अगर तुम्हारा मन करता है तो तुमा भी सकती हो पर तुम देख कर बिल्कुल भी मत घवराना उसको ऐसी मौत दोंगा यह वह लड़का यह कहीं पर जा रहा होता है तब ही उसको एक भयानक आवाज सुनाई देती है और डर जाता है अरे भापरे यह वाज किसकी है कित्ती खतरनाक वाज है यह वाज सुनकर वो बहुत ज़्यादा घवरा जाता है और उसके तोते उड़ जाते हैं और वो डर के मारे धर-धर कापने लगता है कुछी देर के बाद बहुत उस जगा उपस्तित हो जाता है और उसको बहुत ज़्यादा खतरनाक लूप से देख रहा होता है और बोलता है अब मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा निकंबे तुने मेरी पतनी और मुझको अलग कर दिया हम तुनों कैसे अच्छी तरे से अपने चीवन की सुरुवात कर रहे थे पर तुने हमें जीने नहीं दिया अब मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा मैं कच्चा चबा जाओंगा अरे अरे यह भूत चला जो जहां से मुझे क्यों मारना चाहता है मैंने तेरे साथ नहीं कुछ किया तू खोजी मर गया था जा जा मैंने कुछ नहीं किया अच्छा अब तो तू ऐसे ही तड़तेगा और फरफड़ाएगा अब देख मैं तुझे कैस कच्चा चबाता हूँ तेरी वी रू काप चाहेगी तभी वह उसकी पदनी आ जाती है और भूत उसे खाने लगता है कुछी देर के बाद यह भूत उसे तरपा तरपा कर उसी जगा धेर कर देता है और मार डालता है अच्छा हुआ इसके साथ अब मेरा मकसद दूरा हो अरे जी क्या कह रही हूई आप चले जाओगे मतलब यहां से तो मेरा इस दुनिया में कौन रहीगा अब मैं जा रहा हूँ मेरा बक्त पूरा हो चुका है अब मुझे मुक्ती की प्राप्ती होगी अच्छा जी तो अपना खयार रखना आप मुझसे अगले जनम में चरूर मिलना आप जैसा पती मुझे कभी नहीं मिल सकता हाँ अब मेरा जाने का बक्त हो रहा है अपना तुम खयार रखना तभी वह भूत उस जगा से गायब हो जाता है और उसकी पतनी अकेली ही अपनी जिन्दगी बिताती है